नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Ds4 News में। सड़कों पर आंदोलन कर रहे किसानों को हटाने पर बोला SupremeCourt, हमने जो निर्धारित किया उसे लागू कराना सरकार का काम। SupremeCourt ने गुरुवार को कहा कि उसने कानून निर्धारित किया है, अब उसे लागू करवाना जो है वो कार्यपालिका का काम है। पिछले करीब एक साल से दिल्ली की सीमाओं पर अपनी मांगों के साथ डटे किसानों को हटाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए SupremeCourt ने गुरुवार को कहा कि हमने कानून तो निर्धारित कर दिया है, अब उसे लागू करवाना सरकार का काम है। SupremeCourt ने कहा कि यह विरोध केवल तय जगहों पर ही किया जा सकता है, इसे सड़कों पर नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने सख्त लहजे में कहा कि हाईवे और सड़कों को जाम नहीं किया जाना चाहिए। इसको लेकर कानून पहले ही निर्धारित किया जा चुका है, इसे बार-बार दोहराया नहीं जाएगा। लागू करवाने की जिम्मेदारी कार्यपालिका की है। SupremeCourt ने किसानों के धरने को लेकर केंद्र और राज्य सरकारों को कड़ी फटकार लगाते हुए पूछा कि अब तक सड़कें क्यों नहीं खाली कराई गई। कोर्ट ने कहा कि सरकार यह नहीं कह सकती कि हम नहीं करा पा रहे। SupremeCourt ने केंद्र को यूपी गेट पर दिल्ली उत्तर प्रदेश सीमा पर की गई नाकाबंदी खोलने वाली याचिका पर किसान संघों को पक्ष बनाने के लिए एक औपचारिक आवेदन दायर करने की अनुमति दी। जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस एम एम सुंदरेश की बेंच ने कहा कि समस्याओं का समाधान न्यायिक मंच या संसदीय बहस के माध्यम से हो सकता है, लेकिन रास्ते को हमेशा के लिए रोका नहीं जा सकता। तो अभी की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे थे कि SupremeCourt ने एक कड़ा निर्णय लिया है और जो है राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जो है कड़ी फटकार लगाते हुए कहा है कि SupremeCourt जो है उसे निर्धारित तो कर सकता है उस कानून को, लेकिन उसे लागू कराना जो है वो कार्यपालिका का काम है, यानी कि सरकार का काम है। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Ds4 News। धन्यवाद।